नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। मिथुन राशि 14 जनवरी 2021 मकरसंक्रांति पर मिथुन राशि वाले जातकों को करेगा मालामाल। जी हाँ दोस्तों दोस्तों भगवान सूर्य के उत्तरायण होने का पर्व मकरसंक्रांति का पर्व कहलाया जाता है और 14 जनवरी 2021 को यह पर्व मनाया जाएगा, क्योंकि 14 जनवरी 2021 इस दिन सूर्य का राशि परिवर्तन होगा, यानी कि धनु राशि से निकलकर सूर्य मकर राशि में प्रवेश करेंगे, जिसकी वजह से मकरसंक्रांति का पर्व मनाया जाएगा। और यह मकरसंक्रांति मिथुन राशि वाले जातकों के लिए कितना लाभ देगा, कितना मालामाल करेगा, इस वीडियो में हम जानेंगे। दोस्तों, इस बार का जो ये मकरसंक्रांति का पर्व है, सूर्य का मकर राशि में प्रवेश, ये बड़ा ही खास होने वाला है। एक तो पंचग्रही योग बन रहे हैं, पांच पांच ग्रहों का मकर राशि में एक साथ बैठना, और यह श्रवण नक्षत्र में सूर्य के मकर राशि में प्रवेश करने जा रहे हैं, तो ध्वज योग भी बना रहे हैं और ये काफी शुभ योग है। ये यानी कि देश, दुनिया और मिथुन राशि के लोगों के लिए बहुत ही शुभ रहने वाला है। जब सूर्य मकर राशि में प्रवेश करेंगे तो उससे समय श्रवण नक्षत्र उदित हो रहा होगा और इनका जो प्रभाव होगा पूरे दिन बना रहेगा मिथुन राशि के जातकों पर। लेकिन सूर्य का मकर राशि में यानी कि आगमन के साथ और भी कई शुभ योग बनेंगे, यानी कि जो मकरसंक्रांति का पर्व होगा पंचग्रही योग बनेगा, पांच ग्रह मकर राशि में एक साथ और मिथुन राशि वाले जातकों आपके अष्टम भाव पे बन रहा है। चूंकि अष्टम भाव आकस्मिक धन का लाभ होगा हो रहा है, यानी कि आकस्मिक धन का लाभ मिलता है और आपके द्वितीय धन, धन भाव को देख रहे हैं पांच पांच ग्रह। ये जो दिन होगा ये बहुत लाभकारी रहेगा मिथुन राशि के जातकों के लिए। और देखिए, इस दिन पवित्र नदियों में स्नान, दान, जप, इन सभी चीजों के लिए बहुत ही शुभ माना जाता है। इस बार जो मकरसंक्रांति का यानी वाहन होगा वो शेर होगा। ये मकरसंक्रांति मिथुन राशि के जातकों के लिए सुख, शांति, धन समृद्धि को दर्शाता है। तो यह संक्रांति यानी कि मिथुन राशि जातकों के लिए बहुत ही बढ़िया साबित हो सकता है, यानी कि सुख समृद्धि में तो वृद्धि होगी, साथ ही साथ ए, साहस में यानी बढ़ेगा और आत्मविश्वास में भी वृद्धि होगी और पंचग्रही योग भी बनने वाला है, क्योंकि शनि और बृहस्पति नीच भंग राजयोग बनाएंगे और यहाँ पर अष्टम भाव पे बैठ के शनि अपनी स्वयं की राशि में है। तो यह मकर राशि में प्रवेश करेंगे सूर्यदेव। सूर्य के साथ साथ बुध ग्रह भी होंगे और बुधादित्य राजयोग का निर्माण करेंगे जो कि पहले से ही विराजमान है, और साथ में चंद्रमा यानी कि पंचग्रह एक साथ मकर राशि में करेंगे, पांच पांच ग्रह एक साथ, तो पंचग्रही योग बनेगा और इस योग का प्रभाव सभी लोगों पर देखने को मिलेगा, लेकिन खासकर मिथुन राशि के जातकों पर बहुत ज्यादा लाभकारी रहेगा, धन से मालामाल करेगा इनको। पंचग्रही के साथ जो बनने वाले हैं वो है बुधादित्य, गज केसरी और ध्वज योग। ये तीन ऐसे पांच ग्रहों के साथ साथ बैठने से बन रहे हैं जो बड़े ही उत्तम योग यानी बनने वाले हैं, माने जाते हैं। और जब ऐसे योग होगा तो उनका प्रभाव मिथुन राशि के जातकों के लोगों पर किस तरह से होगा, इस वीडियो में हम विस्तार से जानेंगे। मिथुन राशि के लोगों के लिए ये जो इस बार की मकर संक्रांति है, इसका लाभ आप कैसे उठा सकते हैं और क्या करें क्या ना करें, क्योंकि इस दिन दान दक्षिणा करने का बहुत महत्व है। किस तरह से आपके लिए ज़्यादा बेनिफिट देगा और क्या करें जिससे और ज़्यादा लाभ आपको मिले, क्या कार्य आप को इस दिन करने चाहिए। जब जो कि सबसे पहली बात तो देखिए दोस्तों, जिनका श्रवण नक्षत्र में जन्म हुआ है उनके लिए 14 जनवरी और यहाँ पर 13 जनवरी के दिन, 14 जनवरी और 13 जनवरी की स्थिति बहुत ही अधिक शुभ फलदायक तो नहीं रहेगी, हालाँकि कुछ कष्ट हो सकते हैं, कुछ परेशानियाँ इनको हो सकती है, तो सावधानी जरूर बरतें। लेकिन हम यहाँ पर मिथुन राशि के जातकों के लिए बात कर रहे हैं कि कितना लाभदायक रहेगा मकर संक्रांति के दिन। तो दोस्तों, मकर संक्रांति का जो दिन होता है ये दान पुण्य करने के लिए उत्तम माना जाता है। बहुत ही उत्तम पूजा पाठ के लिए, दान पुण्य करने के लिए सर्वश्रेष्ठ यानी दिन माना जाता है। और इस दिन पवित्र नदियों में स्नान करें, घर में स्नान करें तो यानी कि थोड़ा सा गंगा जल मिलाकर स्नान करें, फिर शिवलिंग पर रुद्राभिषेक करें और भगवान को सूर्य का जल अर्घ्य दें और उनके मंत्रों का जाप करें, स्त्रोत का पाठ करें। इस दिन तिल का दान करना चाहिए, क्योंकि ये एक उपाय मिथुन राशि के जातकों के लिए सर्वश्रेष्ठ यानी फलदायक रहेगा। ये इस दिन अगर गुड़ और तिल का दान करें तो सर्वश्रेष्ठ दान माना जाता है। और मिथुन राशि के जातकों के लिए ये उपाय 14 जनवरी यानी कि 2021 मकर संक्रांति के दिन इस एक यानी उपाय से इनको करोड़ों का धन मिल सकता है, यहाँ तक कि करोड़पति बना सकता है। चावल का दान करें, गुड़ का दान करें, खिचड़ी भी का भी दान कर सकते हैं। अब जानेंगे कि हम मिथुन राशि के जातकों के लिए इस दिन एक उपाय के बारे में, जो कि ये अचूक उपाय है। अगर आप धन धान की कमी आपके पास है और आप धन धान से परिपूर्ण होना चाहते हैं तो मिथुन राशि के जातकों आप मकर संक्रांति के शुभ अवसर पर इस उपाय को जरूर करें। अगर इस उपाय को करते हैं तो धन से मालामाल हो जाएँगे। अब चलिए जानते हैं इस उपाय के बारे में, क्योंकि इस दिन महासंयोग बन रहे हैं और मकर संक्रांति का पर्व है, तो इस दिन आपको संक्रांति के सुबह शुभ मुहूर्त चौदह कौड़ियां लेनी है। कौड़ियां क्या होती है? महालक्ष्मी जी को बहुत प्रिय होती हैं। तो जो महालक्ष्मी जी को बहुत प्रिय कौड़ी मानी जाती है, तो इस कौड़ियों को आपको लेना है चौदह कौड़ियां, ध्यान रखिएगा, और इन्हें केसर से मिले हुए दूध में स्नान कराना है। कौड़ियों को स्वच्छ करना है, यानी कि दूध में स्नान करके केसर में मिले हुए दूध से। अब इन्हें गंगा जल से शुद्ध करें, फिर धोकर, और एक पूजा के पात्र में रख दें। जो पूजा की थाली होती है, कटोरी होती है, उस पात्र में रख दें। अब माँ लक्ष्मी जी के सामने दो दीपक जलाएं। एक दीपक आपका घी का होना चाहिए और एक आप यानी कि मीठे तेल का जलाएं, जैसे तिल के तेल का, तिल भी चूंकि बहुत प्रिय होता है माता लक्ष्मी जी को, तो आप दो दीपक जलाएं।
एक दीपक आपको माता लक्ष्मी जी के यानी कि दाईं तरफ और एक दीपक बाईं तरफ रखना है। यानी कि जो पहला दीपक तिल का दीपक होगा वो एक, यानी कि उनके दूसरा तिल यानी कि तिल और घी का, तो पहला दीपक आप बाईं तरफ रखें और दूसरा दाईं तरफ, घी का दाईं तरफ और तिल का बाईं तरफ रखें उनके माता लक्ष्मी जी के सामने। और कौड़ियां, कौड़ियों को हाथ में लेकर इस मंत्र को ग्यारह बार आपको पढ़ना है। माता लक्ष्मी जी के पास आप बैठ जाइए और वहां पर मिथुन राशि के जातकों और कौड़ियों को अपने हाथ में ले लें और आपको एक मंत्र पढ़ना है उस दीपक के वहीं पर माता लक्ष्मी जी के सामने बैठकर। क्या पढ़ना है? मंत्र इस प्रकार है, सुनिए बड़े ध्यान से। ओम संक्रांतियाय नमः, ओम संक्रांतियाय नमः। इस मंत्र को ग्यारह बार पढ़ें या एक सौ आठ बार पढ़ें। जो कौड़ियां हैं ये सिद्ध हो जाएंगी और उसके यानी कि ग्यारह माला कर लेना है, या ध्यान रखिएगा, या कम से कम फिर आप तीन माला करिए तो ये सिद्ध हो जाती हैं कौड़ियां। और उसके बाद आप अपनी इच्छा अनुसार पूजा करें और अपनी जो मनोकामनाएं हैं वो बोल दें। जो दान पुण्य आपको करने हैं उनका आप यानी संकल्प ले लीजिए। उसके बाद ठीक 12 बजे से पूजा घर में से कौड़ियां उठाइए, 12 बजे ध्यान रखिएगा। और दोपहर के 12 बजे और उन्हें यानी कि दोपहर का 12 बजे और अलग अलग करके अलग अलग स्थान पर रख दीजिए। जो आप अपने पर्स में रख सकते हैं, जैसे कि पर्स में भी रख सकते हैं, आप अपने पूजा स्थान पर रख सकते हैं, अलमारी जहां आप कीमती चीज रखते हैं वहां रख सकते हैं, और आप जहां सोते हैं सोने के स्थान पर नीचे रख सकते हैं, बेड के नीचे पूजा स्थान पर रखें, और आप किचन जहां रसोई होता है वहां रख सकते हैं, और आप मुख्य द्वार पे रख सकते हैं। इससे माता लक्ष्मी जी का आगमन होता है मकर संक्रांति के दिन। और यहाँ पर कई जगह जैसे कि टेबल जहाँ पढ़ाई लिखाई करते हैं बच्चे वहां पर रखे, भंडार जहाँ है धन का भंडार वहां रखे, यानी कि अलग अलग जगह पर ये कौड़ियां उनको रख देनी है और जहां रखें वहां स्वच्छ होना चाहिए। दोस्तों ये काम आप संक्रांति के दिन करें। उसके बाद आप क्या करेंगे, मिथुन राशि के जातकों दीपक का स्थान बदल देंगे, यानी जो दीपक आपने दाईं तरफ रखी थी वो बाईं तरफ रख दें, और जैसे घी का दाईं तरफ या बाईं तरफ है तो उसको दाईं से बाईं कर दें और बाईं से दाईं आप तिल वाला कर दें, उसको बदल देना है। यहाँ पर उसके बाद ज्योति अगर कम हो जाए तो उसमें या तो फिर से घी और तेल डालिए, या तो फिर आप फिर से जला दीजिए अगर बुझ जाए या मान लीजिए कम हो जाए तो उसको फिर से आप जला लीजिएगा। तो दोस्तों ये कार्य आपको करना है तेल के दीपक का। अगर आप शाम के समय दहलीज पर रख दें, चूंकि शाम के समय अगर दहलीज पर आप मकर संक्रांति के दिन रखते हैं घी का दीपक तुलसी के पौधे के पास रख दें, यानी देखिए घी वाला तुलसी के पौधे पर रखें, तिल वाला अपने मुख्य दहलीज पर शाम को रखें।
तो ये आपके लिए सोने पे सुहागा जैसा होगा। ये प्रयोग सुख समृद्धि को दर्शाता है। माता लक्ष्मी जी यानी बहुत प्रसन्न होती हैं और सफलता के लिए सबसे अचूक माना गया है, इसलिए इस उपाय को जरूर करें मकरसंक्रांति के दिन। ऐसा करने से मिथुन राशि के जातकों सुख समृद्धि का वास होता है, घर में सदैव धन धान की बरकत होती है और इस दिन आपको स्टूडेंट के लिए लाभ होगा। पढ़ाई लिखाई, नौकरी में, बिजनेस व्यापार में अच्छा खासा लाभ देखने को मिलेगा। यानी कि आपको मिथुन राशि के जातकों 14 जनवरी 2021 को मकरसंक्रांति पर पंचग्रही के शुभ योग पर इस एक उपाय को करके मिथुन राशि वाले जातकों आप बन सकते हैं धन से मालामाल। यानी ये मकरसंक्रांति पर ये उपाय करते हैं तो आपको ये उपाय करेगा मालामाल और धन संपदा से परिपूर्ण होंगे। तो दोस्तों कमेंट सेक्शन में सच्चे दिल से जय मां लक्ष्मी अवश्य लिखें और जाते जाते वीडियो को लाइक जरूर करें, नए तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए। जय मां लक्ष्मी।